नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि वट सावित्री की पूजा हमें कैसे करनी चाहिए, पूजा करते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि पूजा की विधि मैंने आपको पहले से दी है और पूजा में उस दिन कौन सी कथा सुनी जाती है वो जानकारी भी मैंने आपको दी है। तो आप सभी के बहुत सारे कमेंट उसी वीडियोस पे आए हैं कि आपके सवाल हैं जो कि बहुत ज़्यादा आवश्यक है कि हम आपको इस तरह से एक्सप्लेन करके उसे बताएं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हम लिखित रूप से नहीं आपको समझा पाते हैं। तो मैंने सोचा आप सभी की सुविधा के लिए ये वीडियो बना दूं, जिससे आपको व्रत करने में आसानी हो सके और आपके सभी सवालों के जवाब भी मैं दे सकूं। तो चलिए देर न करते अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर ज्योतिषीय सुविधा प्राप्त हो सकती है। आपको यदि अपने कुंडली का आकलन करवाना है या फिर आपको कोई ज्योतिषीय सलाह चाहिए तो आप हमें कमेंट कर, कर सकते हैं और व्हाट्सएप नंबर लेकर अपनी बुकिंग करा सकते हैं और अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। चलिए देर न करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं वट सावित्री पूजा की। तो वट सावित्री की पूजा कब की जाती है, पहले यही बता दूं। ज्येष्ठ मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को वट सावित्री की पूजा की जाती है, यानी कि वट वृक्ष की पूजा की जाती है। और सर्वप्रथम यह पूजा माता सावित्री ने किया था अपने पति की दीर्घ आयु और उनकी प्राण रक्षा जब हुई थी तो उनके प्रसन्नता में माता सावित्री ने सत्यवान के लिए व्रत रखा हुआ था। इसके पीछे की कथा मैंने आपको दी है, तो आप वह जरूर सुने, जिससे आपको संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। इस दिन अमावस्या तिथि के दिन सुहागिन स्त्रियां व्रत रखती हैं अपनी पति की दीर्घायु के लिए और वट वृक्ष की परिक्रमा करती हैं कच्चे सूत से। और वहां पे बहुत सारे मिष्ठान, पूरियां, हलवा और जल से वट वृक्ष का जो जल जड़ होता है उसको सिंचित करती हैं और परिक्रमा करती हैं और उनसे उनके पति की दीर्घायु की जो है आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो ये सूक्ष्म विधि है पूजा विधि की। तो अब बहुत सारी महिलाओं ने ये पूछा था कि सूर्य ग्रहण के चलते क्या हम व्रत उपवास पूजन कर सकते हैं कि नहीं। दोस्तों, 10 जून वर्ष 2021 को सूर्य ग्रहण लग रहा है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो सूर्य ग्रहण है ये भारत में नहीं दिखाई देगा, ये आंशिक सूर्य ग्रहण है, इसलिए इसके सूतक पातक का मान्य नहीं होगा। जैसे कि हिंदू सनातन धर्म के अनुसार जब भी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण लगता है, वैसे तो वैज्ञानिक दृष्टि से हम देखते हैं तो यह एक सिर्फ खगोलीय घटना है।
लेकिन ज्योतिष के अनुसार हम जाने तो जब भी सूर्य ग्रहण या फिर चंद्र ग्रहण लगता है, ऐसे में हम कर्म कांड विधि से पूजा नहीं कर सकते हैं, हम कोई लंबी यात्रा नहीं कर सकते हैं, या फिर हमारे जो मंदिर होते हैं उसके कपाट बंद रहते हैं। लेकिन इस बार का जो सूर्य ग्रहण है 10 जून को लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा और उस दिन वट सावित्री की पूजा की जाएगी। तो आप निश्चिंत होकर वह पूजा करें और उस दिन का पूरा पूरा लाभ उठाएं। जैसे कि सूर्य ग्रहण के समय यदि हम कोई मंत्रों का जप करते हैं तो हमें बहुत लाभ मिलता है। तो इसलिए यदि आप मंत्रोच्चारण करते हैं तो भी आपको लाभ हो सकता है, आप कोई पाठ करते हैं तो भी उसका अधिक लाभ हो सकता है, क्योंकि जैसे कि आंशिक सूर्य ग्रहण है तो सूतक पातक का मान्य नहीं होगा, लेकिन जो सूर्य और चंद्र है पूरी सृष्टि में सिर्फ एक है, तो जब भी कोई घटना होती है तो उसका कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो शुभ अशुभ परिणाम होता है वह हम सभी मनुष्यों के जनजीवन पर जरूर दिखाई देता है। तो इसलिए आप पूजा करें और मंत्रों का जप पाठ आदि जरूर करें, इससे आपको अधिक लाभ होगा। दूसरा महत्वपूर्ण सवाल आया था दोस्तों कि क्या हम प्रेगनेंसी में व्रत उपवास कर सकते हैं? कई हमारी बहनों ने सवाल पूछा था, तो बिल्कुल आप कर सकते हैं यदि आपका स्वास्थ्य अच्छा है तो, क्योंकि आपके गर्भ में एक शिशु पल रहा है तो उसके स्वास्थ्य की रक्षा करना आपका परम कर्तव्य बनता है। तो यदि आप पूरी तरह से स्वच्छ हैं, स्वस्थ हैं तो आप बिल्कुल जल और फल, पौष्टिक आहार लेते हुए, यानी कि आप ड्राई फ्रूट्स ले लें, फ्रूट्स ले लें, आप दूध का सेवन कर सकते हैं। अपने स्वास्थ्य को सर्वोपरि रखते हुए आप व्रत उपवास बिल्कुल भी कर सकती हैं, उसमें कोई जो है आपको संशय की जरूरत नहीं है। और आप फेरी भी लगा सकते हैं, जैसे कि कच्चे सूत की फेरी लगाना बहुत आवश्यक माना जाता है। कई बहनों ने पूछा था कि हम कितनी बार फेरी लगाएं, तो आप विषम की संख्या में लगाएं, आप 5 लगाएं, 7 लगाएं, 11 लगाएं, 21, 51, जितनी भी आपका सामर्थ्य हो उतना लगाएं। वैसे 11 परिक्रमा हम लोग करते हैं और एक परिक्रमा भगवान श्री गणेश के नाम से करते हैं, तो 12 परिक्रमा हो जाती है। एक अलग रखते हैं और 11 की गिनती की जाती है। तो इस तरह से आप 11 परिक्रमा लगा सकते हैं। और कई लोगों ने ये पूछा था कि हमारे यहाँ किसी का शोक हो गया है, यानी कि परिवार में किसी की मृत्यु हो गई है, तो हम ऐसे में क्या करें? तो यदि आपके कुल के हैं, कुलवंश के हैं, तो फिर आपको बिल्कुल भी इस दिन व्रत उपवास या फिर पूजन नहीं करना होता है। और ना ही ये व्रत उपवास जो सूतक में इस तरह से पड़ जाता है तो वो खंडित माना जाता है, कभी भी आपका व्रत नहीं छूटता है। आप गरुड़ पुराण में इसके बारे में जान सकते हैं, उसमें विधिवत तरीके से बताया गया है जब भी परिवार में किसी का शोक हो जाता है तो हमें कोई भी प्रकार का व्रत उपवास पूजा पाठ नहीं करना चाहिए। हमें उस समय अपने पितरों का ध्यान करना चाहिए, जिनका स्वर्गवास हुआ है उनके बारे में उनकी ही चर्चा करनी चाहिए, उनके अच्छाइयों को याद करते हुए उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करना चाहिए। तो इसलिए आप उस समय कोई पूजा पाठ या फिर व्रत नहीं कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का व्रत हो, यहाँ तक कि एकादशी व्रत करने के लिए भी मना किया जाता है और उस व्रत को खंडित भी नहीं माना जाता है। तो इस बात को आप ध्यान में रखें। अगला महत्वपूर्ण सवाल आया था दोस्तों कि जो हम पूजन करेंगे, क्या हम वट वृक्ष के नीचे करें, किस प्रकार का वट वृक्ष होना चाहिए? तो आप किसी भी वट वृक्ष के नीचे कर सकते हैं, लेकिन आप ध्यान रखें कि जो वट का वृक्ष दीर्घायु यानी कि लंबे समय का होगा, यानी मिच्योर एक प्रकार से आप समझें, तो उसका लाभ आपको अधिक मिलेगा। तो उस वृक्ष के नीचे करें या फिर आपको आसानी से जो भी वृक्ष मिल जाता है उसी के नीचे आप कर सकते हैं। जैसे कि अभी लॉकडाउन चल रहा है तो बहुत सारे शहरों में लॉकडाउन खुल चुका है, तो आप ऐसे में वट वृक्ष के नीचे पार्क वगैरह में, मंदिर में जाके परिक्रमा पूजा कर सकते हैं, उसका लाभ ले सकते हैं। अब मान लीजिए आपके यहाँ शहर में वट वृक्ष नहीं प्राप्त हो रहा है या फिर आपको नहीं पता है कि कहाँ पर है, ऐसे में आप नर्सरी से ही अभी एक वट का वृक्ष लेकर आए, पौधा, उसे अपने गमले में रोपें और हफ्ते दस दिन उसकी सेवा करके आप उसका पूजन कर सकती हैं और उसके बाद उसे किसी पब्लिक प्लेस में उसको लगा सकते हैं। ये भी बहुत ही पुण्य का कार्य होता है, मैंने अपने लास्ट वीडियो में ही आपको बताया था, तो आप ये ज़रूर करें। जैसे कि इस दिन टहनी भी लाते हैं, मान लीजिए आपको वट वृक्ष नहीं मिल रहा है तो बड़े वृक्ष से टहनी तोड़ के घर पे लाके गमले में रख के पूजा भी करने का विधान बताया गया है। लेकिन उस दिन अमावस्या तिथि के दिन आपको ये कार्य नहीं करना है, यानी कि वट वृक्ष को हानि नहीं पहुंचानी है। आप एक दिन पहले ही लाके रख लें और उसके बाद उसका पूजन करें। तो पूजन समाप्ति के बाद में वो जो सारी सामग्रियां हैं, माला, फूल, फल, मिठाइयाँ या फिर जो बट की टहनी है, उसे क्या करना है, बहुत सारे लोगों ने ये भी पूछा है। तो आप फल मिठाइयाँ जो भी हैं, आपके आजू बाजू में कोई मंदिर है तो वहां पे जाके कुछ सामग्रियां दान कर सकते हैं। जो श्रृंगार की चीजें हैं उसे आप एक भोजन सामग्री के साथ में मंदिर में ब्राह्मणी को भिजवा सकते हैं और कुछ चीजें सुहाग के रूप में यानी कि आशीर्वाद स्वरूप आप अपने पास भी रख सकते हैं, ठीक है। और जो फल मिठाइयाँ हैं वहाँ के आस पड़ोस के बच्चों को आप बांट दें, स्वयं के लिए आप रख लें अपने परिवार में, और कुछ ब्राह्मण के लिए जो आपने थाली में रखा है जो पूजन सामग्री उसके साथ में आप रख सकते हैं। इस तरह से आप दान कर सकते हैं। और जो फूल माला है और जो टहनी है उसके पत्ते वगैरह दूसरे दिन प्रतिपदा के दिन आप तोड़कर उसे किसी खड्डे में खोद के आप विसर्जन कर सकते हैं। विसर्जन की विधि मैंने आपको अनेक बार बताई है, दीपावली पर विसर्जन या फिर नवरात्रि के टाइम में जो विसर्जन हम करते हैं उसी प्रकार से आप कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप किसी पीपल वृक्ष के नीचे जाएं, बड़े वृक्ष के नीचे गड्ढा खोद के आप वहां पर पार्क वगैरह में दबा सकते हैं, फिर वो कुछ दिनों बाद पंचतत्व में विलीन हो जाता है और खाद के रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो ये भी आप कर सकते हैं।
ठीक है, तो आपको जैसे सुविधा प्राप्त हो आप यह करके उस दिन का पूरा पूरा लाभ ले सकते हैं। और कई लोगों ने पूछा था कि क्या हम यात्रा के दौरान ये व्रत कर सकते हैं, तो दोस्तों व्रत उपवास आप यात्रा के दौरान आपको कोई असुविधा न हो इसलिए मना किया जाता है। तो यदि बहुत इमरजेंसी हो तो आप यात्रा पर जाएं, यदि जरूरत नहीं है उसको टाला जा सकता है तो यात्रा आप टाल दें, दूसरे दिन जा सकते हैं या पहले ही आप उस कार्य को कर लें। व्रत के दो दिन आप उस दिन ज्यादा से ज्यादा पूजा पाठ में अपना समय लगाएं और आपको जल और फल लेने में यानी कि आपके स्वास्थ्य को देखते हुए मना किया जाता है कि उस दिन व्रत के दिन आप यात्रा ना करें। सवाल था कि क्या व्रत करना जरूरी है क्या? आप ना करें, व्रत ना करें, पूजन भी ना करें, कुछ भी जरूरी नहीं है। दोस्तों यदि आपके अंतरात्मा नहीं कहती है कि ये कार्य हम करें तो आप वो कार्य बिल्कुल भी ना करें। जैसे कि हमारी जो सभ्यताएं हैं, हमारी जो संस्कृतियां हैं, उनको मानना हमारा परम कर्तव्य बनता है। तो इसलिए अपनी सभ्यताओं को ध्यान में रखते हुए हम अपनी संस्कृतियों को आगे बढ़ाते हैं। हम जो भी कार्य करते हैं वह हमारे बच्चे, जो हमारे छोटे जो भविष्य हैं देश का, वो उनका अनुभव करते हैं, उनको अनुसरण करते हैं। तो इसलिए हम अपनी संस्कृतियों को आगे बढ़ाते हैं, तभी हमारी आने वाली जनरेशन उस चीज़ को फॉलो करती है। और जब हम स्वयं ही उस चीज़ को नहीं अपनाते हैं तो हम क्या उम्मीद रखेंगे कि हमारे बच्चे वह सभी कार्य करेंगे। तो इसलिए आप अपनी सभ्यताओं में बदलाव कर सकते हैं, लेकिन हमें अपनी संस्कृतियों में बदलाव नहीं करना चाहिए। ये प्रकार का पाप कर्म में भी आता है और इसका दोष भी लगता है, ठीक है। और सभ्यताएं तो बहुत पहले से बदलती आ रही हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, अलग-अलग जैसे हमें ज्ञान प्राप्त होता है हम अपने रहन सहन में बदलाव करते हैं और अपनी सुख सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए उसी प्रकार से हम रहते हैं। तो आप उसमें बदलाव कर सकते हैं, लेकिन जो हमारी संस्कृतियां हैं, जो हमारे भारतीय परंपराएं हैं, उसको हम नहीं बदल सकते हैं, ठीक है। अब अगला महत्वपूर्ण सवाल आया था कि क्या जो ये व्रत उपवास है हम पहली बार कर सकते हैं कि नहीं? वट सावित्री की पूजा, आपका विवाह हुआ है नया और आप कर सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल आप कर सकते हैं। आप अपने परिवार में बड़े बुजुर्गों से राय ले लें, क्योंकि अलग-अलग परिवार की अलग-अलग मान्यता होती है। जैसे मैंने आपको बताया ना कि जो आपकी परंपराएं हैं उसे आप जरूर ध्यान में रखें। तो बहुत सारे लोगों के यहाँ पहले साल नहीं रखा जाता है, दूसरे साल रखते हैं या तीसरे, पांचवें, ऐसे कुछ अलग-अलग मान्यताएं होती हैं। तो आप अपने बड़े बुजुर्गों से राय ले लें, उसके बाद आप व्रत कर सकते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं। जैसे कि ये सौभाग्य स्त्रियां रखती हैं और अपने पति की लंबी आयु के लिए, तो आप बिल्कुल रखें इस दिन। और जल और फल ग्रहण करें और संध्या के समय एक अनाज यानी कि मीठा भोजन आप ग्रहण कर सकती हैं। इस दिन अमावस्या तिथि का व्रत किया जाता है।
तो हमें उम्मीद है कि आप सभी के सवालों के जवाब मैंने दिए होंगे और आप सभी को आसानी होगी इस वीडियो से पूजा करने में और आप सभी के मन में जो संशय था वो भी दूर हुआ होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें नई वीडियोस के लिए। माता रानी की कृपा आप सभी पर बनी रहे, आप सभी के जीवन में खुशियों की बरसात हो, ऐसी मेरी शुभकामना है। जय माता दी।